आप स्लाम लेक्म कैसे हैं आप साब लोब ठीक हैं मैं अमीद रती हूँ कि आप साब ख्यारिया से होंगे अपने अपने गरों में इंशाला तो आज मैं आपको बान सेंट्विच की रस्पिक तान लगी हूँ और बान सेंट्विच य nodig में अधिagt GUM में ठीक निए भीद हैं मैंने Mark कोरती हैं वह बिर्च या रस्पिक नेगिस माइच लेंगे ला चीएंगे में अदा खिलों किमा नीए किमा बिला सकते हैं और इसमें पाने निहाँ होना चाहिए तो इसमें जिम साले जायँगे वह मैं गर्म साल將ग बढ़ खुट ईस्पून जीरा बुना हुआ हुट अफ हूड हुट्ट। नमक pops इस हुट्क गूट गाग शॉट्च W लेड़ मिर्चे हुट्ञ पुट्र कोरियंडर बॉडर पॉर्टर ग्रेट सभण य원 भौरर के करें खोले हैं हमसार हो diesen के साथ प्याज है मैंने जॉप का लिए ने सबस मिर्चें यह तीन से चार हो और अबने बरीग काट लीं चल लिए जिसमें टालते हैं सारी चीजें गरम साला नमक जीरा बॉरडर अगर आप मिर्चे कम डालना चाहते हैं तो कम कर सकते हैं दनिया पॉर्डर और यह चाट मसाला और अगर आपको लगेगी लिक्वर्ट में थोड़ा सा तो आप इस पर वान टेबल स्पून ब्रैड क्रम भी डाल सकते हैं चलें यह डालते हैं सारा कुछ जो देखें से शलें सार्वां में से रहने और यह दो पीयास स्वड़ी नहीं है मैंने अब कर दो स्वाल में श्रीम अच्छे से अब झोधिया ख़ी और मुझे तोड़ा सा लिक्वर्ड लाग है इसमें पानी तोड़ा सा लाग रहा लेकिन मैं ने पहले नहीं था है लेकिन आप मैंने जब मसाले डालने हैं सारा कुछ थोड़ा सा मुझे लगा है तो अब मैं इसमें ब्राड गरम डालने लगें छोड़ी सी यह देखें आप बांटे पस बोंके ब्राबर डालें अब मैंने पहले से घरम करना रहती है मैं और डालती है इसमें चलेंगे में डालती हूं थोड़ा साइल डाला है दो टेबल स्पून के बराबर इसको करने कवेट करते हैं इसका यह आपको बताती है क्योंकि यह लंबी ब्रेंड है तो इसी के साब से मैं फिर इनको लंबे कबाब बनाओंगी यह देखें यह थोड़े से ना मोटे नहीं होने चाहिए पतले बतले से होने चाहिए यह देखें अच्छी तरह है आप इसको सारा चाहिए अच्छी में कर दो आए आप है तो है यह यह दो है यह दो आपने को प्राइए जाने की प्राइए जाने लिए प्राइए तो तो इसाइए अंदर से हम पोड़ कि अज़ने अधाय बारते जाएं कि इस पर पूर भी आजा जाया उदर भी रखने है कि अ कि अ कि अ कि अ कि प्रूर तो दो आपकी पूरूर अश्याग है इसाइट को दिपाना है तोड़ा अभी नहीं डिपाना है छोड़ा अभी नहीं दिरोन हो आपस शुषरी साइट को दिपाना है अब यह थोड़ा सब्सक्राइब करें अब यह थोड़ा सब्सक्राइब करें तो ज्यादा ज्यादा से ज्यादा फेमिई फेंड करें और इसे पाति मेरी योडियो के पूरावाज़ प्याष परें, ताकि आपको पता चले रहती नहीं रहती का तो आप इसना प्राई किया करें और यह दो यह भी हो गया, यह नुकाल रहें जो दें अब मैं आगे आपको बताती हूं क्या करना है यह मैंने दो टेबल स्मून आड़ डाली एक स्वास्मान में यह देखे इसमें डालूंगी प्याज एक प्याज है ऐसे लमा लमा आप काट लें और इसमें यह आफ टी स्मून से कम चीनी है ब्लैक पेपर है काली मिच्चे हाफ आफ टीस मुझे कम नमक हाफ टीस मुझे कम इससे टेस्ट बढ़ा चाहेगा यह जो मैं प्याज और टमाटर शिम्ला मेच बनाए लेगे लिए इसमें लगाने के लिए इसके उपस चलें जी तोड़ा सा इसको बास होते करना है अब मास टोटे करना है यह ज्यादा नहीं कीब करना है इस थोड़ा सा और इससा आइड़ करती हूं इससी में यह मैं थोड़ी से शिम्ला दरूंग इससे बास आइड़ करता है तोड़े सिकार से साथ मादर का दोज तोड़ा चबाज इसके लाओ करना है कि तरह इसका तरह इसका इसका तरह इसका चल्या में इसका आप तो रेड करें तो पाकिस्तान में तो इतनी तो कि तरह इसके लेड में पाकिस्तान के जल्दी में कि इसके साथ इसके लाओ यह उतना इसका प्रोड़ा इनको कि थोड़ा करनें तो भी यहां से खोड़ा करनें इसके तार ने आपको इस सॉस की तार ती जब तकी हो रहा है तो इसके सॉस रवाने मायो निस लोगी में इसके शाए मायो ने लेले आप दो तीन ते बसे लेले थोड़ी सी चली सॉस और ये केटप ती जड़ी में ती जड़ी में की सॉस रची है अर इसके मैं इसके मैं शक्तों जब ने जब हो रहा है तोड़ा साइसे में सिर्का भी डालेंगी तोड़ा साइसे में सिर्का डालेंगी यह सॉस बड़ी मली त्यावर किया है वास थोड़ा सा और घरमी भी बहुत ज्यादा हो गया है तो यह देखें यह फिर मायोनीज में ली ए और इसमें दूसरी सॉस बताना ने जो श्पाइसी खाना चाहते है न तो वह देखें साबस मिर्ची है थोड़ी सी हाफ्टी स्कून् यह काम भी गार सकते हैं इसमें थोड़ा सा सिर्काप आप टीस्पून चकाँ चलंग यह भी सॉस त्यार होगी है मारी इसको मिक्स करोंगी मैं अच्छी तरह से चलंग यह भी सॉस त्यार होगी सारी सॉस लगा दोगी इज़र भी लगानों यह उपर भी दोनों दरफ सोस लगा देंगे थोड़ी सी में यह भी लगाँगी यह देखें और यह हपीस रखेंगे एक चिकन का और उपर इसके सोरी में बूल गी थी पहले आपने आपने ना यह सालट का पता जो होता ना वो रखना है यह जैसे अब मैंने यह जो बनाए है ना यह प्याज और शीमला और टमाटर का यह आपने उपर लगा देना से यह बड़े मज़े के बनते हैं और आप जरूर बनाना और कॉम्मन करके बताना कि आपको कैसी लगी मेरे यह रेसिपी चलेंगी इसके साथ ही यह मैं यह देखें अब इसके साथ लगाएंगे जितनी आप संद करते हैं ज्यादा लगा लें काम लगा लें फिर सालत का पता यह देखें अब इसके ओपर भी मैं यह दोनों मिक्स लगा लेती हैं यह देखें जब लेंगे अब यह लगा लों उसके उपर इसे ही मैं सारे बना लेती हैं तो फिर आपको दिखाती हैं यह देखें मैं दो को तवय के उपर करने रखे हैं क्योंकि गरम गरम इनका मजा आएगा यह देखें इसके मैं दो तांगो नहीं पेखाई नहीं जाते हैं तो ना लगाएं दोग में लगाई हैं इसको घरम करना रखती है अब ऐसे मैं बनाने लगी हूं सारे गरम करने लगी हूं पिर आपको दुखाते हैं यह देखें जी त्यार है हमारे यह बर्गर सैंड्वीच अगर तो आप जरूर ट्राइक करना तो जरूर फीडबैक देना कॉमेट्स करना इसके साथ ही लाइक करना ज्यादा स्यादा शेयर करें सिस्क्राइब करें और इंशाला आपसे नेक्स वीडियो में नई रेसिपी के साथ मुलाका तो होगी आपना बहुत सारा आपने ख्यार रखना है आपसे ज़्यादा चाहती हूं आपको अपनी फाज़त में रखें लाफीज